मुन्शी प्रीम चंद की कहानी स्वत्व रक्षा कथावाचक सोनम मीर दिलावर अली के पास एक बड़ी रास का कुम्मैत घोडा था कहते तो वो यही थे कि मैंने अपनी जिन्दगी की आधी कमाई इस पर खर्च की है परवास्तों में उन्होंने ये पल्टन में सस्ते दामों में मोल लिया था यो कहिए कि ये पल्टन का निकाला हुआ घोडा था शायद पल्टन के अधिकारियों ने इसे अपने यहां रखना उचितना समझ कर नीलाम कर दिया था मीर साहब कचहरी में मुहरर थे शहर के बाहर मकान था कचहरी तक आने में तीन मील की मनजल तै करनी पड़ती थी एक जानवर की फिक्र थी ये घोड़ा सुभीते में मिल गया, ले लिया पिछले तीन वर्षों से वो मीर साहब की ही सवारी में था देखने में तो उसमें कोई एब ना था पर कदाचित आत्म सम्मान की मात्रा अधिक थी उसे उसकी इच्छा के विरुधिया अपमान सुचक काम में लगाना दुस्तर था खैर, मीर साहब ने सस्ते दामों में कला रास का घोड़ा पाया तो फूले ना समाए लाकर द्वार पर बांध दिया साइस का इंतजाम करना कठिन था बेचारे खुद ही शाम सवेरे उस पर दो चार हाथ फेर लेते थे शायद घोड़ा इस सम्मान से प्रसन होता था इसी कारण रातिब की मात्रा बहुत कम होने पर भी वो असंतुष्ट नहीं जान पड़ता था उसे मीर साहब से कुछ सहानुबूत ही हो गई थी इस स्वामी भगती में उसका शरीर बहुत छीन हो चुका था पर वो मीर साहब को नियत समय पर प्रसनता पूर्वक का चहरी पहुचा दिया करता था उसकी चाल उसके आत्मिक संतोष की दियोतक थी दौर्णा वो अपनी स्वाभावी गंभीरता के प्रतिकूल समझता था उसकी दृष्टी में उच्ष्रंखलता थी स्वामी भगती में उसने अपने कितने ही चिर संचित स्वत्वों का बलिदान कर दिया था अब अगर किसी स्वत्व से प्रेम था तो वो रविवार का शांती निवास था मीर साहब इतवार को कचहरी न जाते थे घोडे को मलते नहलाते तैराते थे इसमें उसे हारदिक आनंद प्राप्थ होता था वहां का चहरी में पेड के नीचे बंधे हुए सूखी घास पर मुह मारना पड़ता था लू से सारा शरीर जुलस जाता था कहां इस दिन छप्परों की शीतल छाह में हरी हरी दूब खाने को मिलती थी आतेव इतवार को आराम वो अपना हक समझता था और मुम्किन न था कि कोई उसका ये हक छीन सके मीर साहब ने कभी कभी बाजार जाने के लिए इस दिन उस पर सवार होने की चेश्टा की पर इस उद्योग में बुरी तरह मुह की खाई गोडे ने मुह में लगान तक न लगाने दी अंत में मीर साहब ने अपनी हार स्विकार कर ली वो उसके आत्म सम्मान को आगहात पहुचा कर अपने अव्यवों को परिक्षा में न डालना चाहते थे मीर साहब के पडोस में एक मुशी सौदागर लाल रहते थे उनका भी कचहरी से कुछ संबंध था वो महरिर ना थे, करमचारी भी ना थे उन्हें किसी ने कभी कुछ लिखते पढ़ते ना देखा था पर उनका वकीलों और मुखतारों के समाज में बड़ा मान था मीर साहब से उनकी दात काटी रोटी थी जेट का महीना था बारातों की धूम मची थी बाजे वाले सीधे मूँ बात न करते थे आतिश बाज के द्वार पर गरज के बावले लोग चर्खी की भांती चक्कर लगाते थे भाड और कथक लोगों को उंगलियों पर न चाता था पालकी के कहार पत्थर के देवता बने हुए थे भेट लेकर भी ना पसीजते थे इसी सहालगों की धूम में मुशी जी ने भी लड़के का विवा हठान लिया दबावाले आदमी थे धीरे धीरे बारात का सब सामान जुटा तो लिया पर पालकी का प्रबंध ना कर सके कहारों ने एन वक्त पर बयान लोटा दिया मुशी जी बहुत गरम पड़े हरजाने की धमकी दी पर कुछ फलना हुआ विवा शोकर यही निश्चय किया कि वर को घोडे पर बिठा कर वर यात्रा की रस्म पूरी कर ली जाए चै बजे शाम को बाराच चलने का मुहूर्त था चार बजे मुशी ने आकर मीर साहब से कहा यार अपना घोड़ा दे दो वर को इस्टेशन तक पहुँचा दे पालकी तो कहीं मिलती नहीं मीर साहब आपको मालूम नहीं आज इतवार का दिन है मालूम क्यों नहीं है पर आखिर घोड़ा ही तो ठहरा किसी ना किसी तरह स्टेशन तक पहुचा ही देगा कौन दूर जाना है यो आपका जानवर है ले जाए पर मुझे उम्मीद नहीं कि आज वो पुठे पर हाथ तक रखने दे अजी मार के आगे उसकी ये जिद आप लोगों ने तोड़ दी तो मैं आपका बड़ा एहसान मानूंगा मगर जयो ही मुझे जी अस्तबाल में पहुचे घोड़े ने सशंक नित्रों से देखा और एक बार हिन हिना कर घोशित किया कि तुम आज मेरी शांती में विग्ण डालने वाले कौन होते हो बाजे की धरधर पोपों से वो उत्तेजित हो रहा था मुझे जी ने जब पगहे को खोलना शुरू किया तो उसने कनोतियां खड़ी की और अभिमान सूचक भाव से हरी हरी घास खाने लगा लेकिन मुशी जी भी चतुर खिलाडी थे तुरंत घर से थोड़ा सा दाना मंगवाया और घोड़े के सामने रख दिया घोड़े ने इधर बहुत दिनों से दाने की सूरत ना देखी थी बड़ी रुची से खाने लगा और तब कृतग ये नेत्रों से मुशी जी की और ताका मानू अनुमती दी कि मुझे आपके साथ चलने में कोई आपत्ती नहीं है मुशी जी के द्वार पर बाजे बज रहे थे वर वस्त्रा भूशन पहने हुए घोड़े की प्रतीक्षा कर रहा था मोहले की इस्त्रियां उसे विदा करने मुशी जी ने चुमकारा, पुचकारा, पीट सहलाई, फिर दाना दिखलाया पर घोड़े ने जब अभी मुँ में लगाम न ली तो उन्होंने उसके नथुने पर चाबुक के बेद से कई बार मारा नथुनों से खून निकलने लगा घोड़े ने इधर उधर दीन और विवश आँखों से देखा समस्या कठिन थी, इतनी मार उसने कभी न खाई थी मीर सहब की अपनी चीज थी, ये इतनी निर्दैता से कभी न पेश आते थे सोचा मुँ नहीं खोलता तो नहीं मालूम और कितनी मार पड़े लगाम ले ली, फिर क्या था, मुईशी जी की फताय हो गई उन्होंने तुरंत जीन भी कस दी, दूलह कूद कर घोड़े पर सवार हो गया जब वर ने घोड़े की पीट पर आसन जमा लिया, तो घोड़ा मानू नींद से जागा विचार करने लगा, थोड़े से दाने के बदले अपने इस स्वत्व से हाथ धोना एक कटोरे कड़ी के लिए अपने जनमसिद अधिकारों को बेचना है उसे याद आया कि मैं कितने दिनों से आज के दिन आराम करता रहा हूँ तो आज ये बेगार करूं ये लोग मुझे ना जाने कहां ले जाएंगे लोंडा आसन का पक्का जान पड़ता है मुझे दोड़ाएगा, एर लगाएगा, चाबुक से मार मार कर अधमुआ कर देगा फिर ना जाने भोजन मिले या नहीं ये सोच विचार कर उसने निश्चे किया कि मैं यहां से एक कदम न उठाऊंगा यही न होगा, मारेंगे सवार को लिये हुए जमीन पर लोट जाऊंगा आप ही छोड़ देंगे मेरे मालिक मीर सहाब भी तो यही कहीं होंगे उन्हें मुझ पर इतनी मार पड़ती कभी न पसंद आएगी कि कल उन्हें कचहरी भी न ले जा सको वर जियों ही घोड़े पर सवार हुआ इस्त्रियों ने मंगल गान किया फूलों की वर्षा हुई बारात के लोग आगे बढ़े मगर घोड़ा ऐसा अड़ा की पैर ही नहीं उठाता वर उसे एर लगाता है चाबुक मारता है लगाम को जटके देता है मगर घोड़े के कदम मनो जमीन में ऐसे गड़ गए हैं कि उख़ड़ने का नाम नहीं लेते मुझ शी जी को ऐसा क्रोध आता है कि अपना जानवर होता तो गोली मार देते मित्र ने कहा आड़ील जानवर है यो ना चलेगा इसके पीछे से डंडे लगाओ आप दोड़ेगा मुझ शी जी ने ये प्रस्ताव सुईखार किया पीछे से जाकर कई डंडे लगाए पर गोड़े ने पैर न उठाया उठाये तो भी अगले पैर और आकाश की ओर दो एक बार फिर पिछले पैर भी जिससे विदित होता था कि वो बिल्कुल प्राण ही नहीं है मुझ शी जी बाल-बाल बच गए तब दूसरे मित्र ने कहा इसकी पूँच के पास एक जलता हुआ कुंदा जलाव आज के डर से भागेगा ये प्रस्ताव भी सुईक्रत हुआ फल ये हुआ कि घोड़े की पूँच जल गई वो दो तीन बार उचला कूदा पर आगे न बढ़हा पक्का सत्याग रही था कदाचित इन यंत्रनाओं ने उसके संकल्प को और भी द्रण कर दिया था इतने में सूर्यास्त होने लगा पंडी जी ने कहा जल्दी कीजिये नहीं तो मोहरट टल जाएगा लेकिन अपने वश की बात तो थी नहीं जल्दी कैसे होती बाराती लोग गाउं के बाहर जा पहुँचे यहां इस्त्रिया और बालकों का मेला लग गया लोग कहने लगे कैसा घोड़ा है कि पगी ही नहीं उठाता एक अनुभवी महाशेय ने कहा मार पीट से काम नहीं चलेगा थोड़ा सा दाना मंगवाईए एक आदमी इसके सामने तोबड़े में दाना दिखाता हुआ चले दाने के लालच में खटखट चल जाएगा मुशी जी ने ये उपाय भी करके देखा पर सफल मरूरत ना हुए घोड़ा अपने स्वत्व को किसी दाम पर बेचना नहीं चाहता था एक महाशय ने कहा इसे थोड़ी से शराब पिला दीजिये नशे में आकर खूप चौकडिया भरने लगेगा शराब की बोतल आई एक तसले में शराब उडेल कर घोड़े के सामने रख दी गई पर उसने सूंग ही तक नहीं अब क्या हो चिराग जल गए महूर्त टल चुका था घोड़ा ये नाना दुरगतियां सहे कर दिल में खुश होता और अपने सुख में विग्ण डालने वाले की दुरावस्था और व्यगरता का आनन्द उठा रहा था उसे इस समय इन लोगों की प्रियतनी शीलता पर एक दार्शनिक आनन्द प्राप्त हो रहा था देखे आप लोग अब क्या करते हैं वो जानता था कि आप मार खाने की संभावना नहीं है लोग जान गए हैं कि मारना व्यर्थ है वो केवल अपनी युक्तियों की विवेचना कर रहा था पांचवे सज्जन ने कहा अब एक तरकीव है वो जो खेत में खाद भेकने की दो पहिया गाड़ी खड़ी होती है उसे घोड़े के सामने लाकर रख दीजिए इसके दोनों अगले पैर उसमें रख दिये जाए और हम लोग गाड़ी को खीचे तब तो जरूर ही उसके पैर उठ जाएंगे अगले पैर आगे बढ़े तो पिछले पैर भी जख मारकर उठेंगे ही घोड़ा चल निकलेगा मुईशी जी डूब रहे थे कोई तिनका सहारे के लिए काफी था दो आदमी गए दो पहिया गाड़ी निकाल लाए वर ने लगाम तानी चार-पांच आदमी घोड़े के पास डंडे लेकर खड़े हो गए दो आदमियों ने उसके अगले पाउं जबरदस्ती उठा कर गाड़ी पर रखे घोड़ा अभी तक ये समझ रहा था कि मैं ये उपाई भी ना चलने दूँगा लेकिन जब गाड़ी चली तो उसके पिछले पैर आप ही आप उठ गए उसे ऐसा जान पड़ा मानो पानी में बहा जा रहा हूं कितना ही चाहता था कि पैरों को जमालू पर कुछ अकल काम न करती थी चारो ओर से शोर मचा चला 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 तालिया पढ़ने लगी लोग थठे मार मार कर हसने लगे घोड़े को ये उपहास असै है था पर करता क्या हाँ उसने धैरे न छोड़ा मन में सोचा इस तरह कहां तक ले जाएंगे ज्यों ही गाड़ी रुकेगी मैं भी रुक जाओंगा मुझसे बड़ी भूल हुई मुझे गाड़ी पर पैर ही न रखना चाहिए था अंत में वही हुआ जो उसने सोचा था किसी तरह लोगों ने सो कदम तक गाड़ी खीची आगे ना खीच सके सो दो सो कदम ही खीचना होता तो शायद लोगों की हिम्मत बंध जाती पर स्टेशन पूरे तीन मील पर था इतनी दूर तक गोड़े को खीच ले जाना दुस्तर था जियों ही गाड़ी रुकी गोड़ा भी रुक गया वर ने फिर लगाम को जटके दिये एर लगाई चाबुको की वर्षा कर दी पर घोड़े ने अपनी टेक न छोड़ी उसके नतुनों से खून निकल रहा था चाबुको से सारा शरीर छिल गया था पिछले पैरों में घाव हो गय थे पर वो द्रण प्रतिगी घोड़ा अपनी आन पर अड़ा हुआ था पुरोहित ने कहा आठ बज गये मोहोर तटल गया दीन दुरबल घोड़े ने मैदान मार लिया मुईशी जी क्रोधोन मत होकर रोपड़े वर एक कदम भी पैदल नहीं चल सकता विवाह के अवसर पर भूमी पर पाउं रखना वरजित है प्रतिष्ठा भंग होती है निंदा होती है कुल को कलंक लगता है पर अब पैदल चलने के सिवाए अन्य उपाय नहीं था आकर घोड़े के सामने खड़े हो गए और कुंठित स्वर से बोले महाशे अपने भागे बखानो कि मीर साहब के घर के हो यदि मैं तुम्हारा मालिक होता तो तुम्हारी हड़ी पसली का पता न लगता इसके साथ ही मुझे आज मालूम हुआ कि पशु भी अपनी स्वत्र की रक्षा किस प्रकार कर सकता है मैं नहीं जानता था कि तुम व्रतधारी हो बेटा उत्रो बारात इस्टेशन पहुँच रही होगी चलो पैदल ही चलें हम आपस ही के दसबारा आदमी हैं हसने वाला कोई नहीं ये रंगीन कपड़े उतार दो रास्ते में लोग हसेंगे कि पाउँ पाउँ ब्याह करने चला है चल बेड़ यल घोड़े तुझे मीर साहब के हवाले कराऊं मुन्शी प्रीम चंद की कहानी स्वत्व रक्षा कथावाचक सूनम